टीवी के दुनिया में टॉप टी आरपी में रहने वाला मशहूर टीवी शो तारक महता का उल्टा चश्मा इसी शो की मशहूर किरदार दया बेन यानि की दिशावकानी बहुत जल्द शो छोड़ने वाली हैं इनके शो को छोड़ने को लेकर क्या-क्या बाते कही जा रही है इस सारी बाते हैं इस वीडियो रिपोर्ट में सब टीवी के पॉपिलर शो तारक महता का उल्टा चश्मा में दया बेन का किरदार निभाने वाली एक्टरस दिशावकानी शो को जल्द छोड़ने वाली है उन्होंने पिछले साल सितंबर में शो के लिए आखरी बार शूट किया था इन दिनों दिशा शादी और परसनल लाइफ में बिजी हैं और अब अपने बच्चे को समय देना चाहती है ऐसे में दिशा की शो पर वापसी मुश्किल नजर आ रही है हलंकि इस पूरे मामले पर शो की प्रोडियूसर असित कुमार मोदी का बयान सामने आया है उनका कहना है कि दिशा की बेटी भी बहुत छोटी है अभी उनके परिवार को दिशा की जरूरत है लेकिन अभी हमने दिशा से वापसी को लेकर कोई बात नहीं की है दिशा की और से शो छोड़ने को लेकर कोई confirmation नहीं आई है ऐसे में हम लोग ये नहीं कह सकते कि दिशा शो छोड़ रही है बता दें कि दिशा ने साल 2015 में मुंबई के chartered account मयूर बांडिया से शादी की थी हाली में उन्होंने पिछले साल नवेंबर में एक बेटी को चन दिया खबरों के मताबिक शो तारक महता के makers नए चेहरे की तलाश में भी है तो इस तरीके से तारक महता का उल्टा चश्मा की popular किरतार दया बेन इस शो को छोड़ सकती है दरसल दिशा इस शो में जेठालाल की वाइफ का किरदार निभाती हैं अपने अनोखे अंदाज की वज़ो से उन्हें शो में काफी popularity मिले शो में उनकी dialogue delivery का अंदाज सबको बहुत ही निराला लगता है दया की रूल के लिए उन्हें अपनी आवाज बदल कर बोलना पड़ता है इसके अलावा दिशा वकानी, जोधा अकबर, देवदास, लव स्टोरी 2015 और मंगल पांडे जैसे फिल्मों में भी नजर आ चुकी है लेकिन हाल फिलाल दिशा जो नजर आ रही थी काफी टाइम से शो तारक महता का उल्टा चश्मा में शायद शो को भी कह देंगी बाई बाई लेकिन इतना जरूर है कि दिशा के शो से छोड़ के जाने के बाद शो पर काफी फर्क पढ़ने वाला है क्योंकि उनके फैंस मस करने वाले हैं इस शो में दिशा को फिलाल इस वीडियो में इतना ही बॉलिवड और टेलेवजिन के दुनिया से जुड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल फिल्मी बीट को